Hello my dear friends and welcome back to my YouTube channel let's discuss. Friends आज हम डिस्कस करेंगे क्लास टेंथ विषय सामाजिक विज्ञान वर्कशीट नंबर 73 जो कि आपका सिक्सटीन्थ ऑफ जनवरी 2021 की वर्कशीट है। सो बच्चों फाइनली हमारा जो सर्दी का छुट्टी है वो ऑफ हो चुका है, ठीक है। तो चलिए आज हम अर्थशास्त्र का जो वैश्वीकरण और भारतीय अर्थव्यवस्था है उसका जो चैप्टर है उसका आज हम लघुत्तरीय क्वेश्चन का रिवीजन करेंगे। तो आइए हम प्रॉपर वे में इसे देखते हैं, राइट। तो देखिए वैश्वीकरण क्या है और व्यापार अवरोधक का एक उदाहरण दीजिए, और भारत में नई आर्थिक नीति कब लागू हुई, और किसी भारतीय बहुराष्ट्रीय कंपनी का उदाहरण दीजिए, और, और बहुराष्ट्रीय कंपनी विदेशों में निवेश क्यों करती है, और बहुराष्ट्रीय कंपनी का मुख्य उद्देश्य बताइए, और निम्न में से कौन सा व्यापार अवरोधक का उदाहरण है। इसके बाद आप देखेंगे रिक्त स्थानों की पूर्ति करें, उसके बाद करेक्ट करके इसको लिखना है। एंड उसके बाद आपका जो फिर इसमें क्या है संकल्पना और, अ, संकल्पना जो दिया हुआ है, ठीक है। उसके बाद जो है ना आपका कारण दिया हुआ है, इन दोनों को मैच करके इसका आंसर देना है, ठीक है। तो चलिए हम इसके आंसर के ऊपर चलते हैं, ठीक है। चलिए लेट्स चलिए तो बच्चों हम आज हम सॉल्व करेंगे Worksheet 73। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को आप लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, Letsdiscuss एजुकेशन, ओके। तो चलिए बच्चों आज का जो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है हमारा, वैश्वीकरण क्या है। तो वैश्वीकरण या ग्लोबलाइजेशन कहते हैं प्रक्रिया है जिसमें व्यापार, सेवाओं या तकनीकों का पूरे संसार में वृद्धि, विकास और विस्तार किया जाता है, या विभिन्न व्यापारों या व्यवस्थाओं का पूरे संसार के इस बाजार में विस्तार करना होता है। अर्थात वैश्वीकरण क्या होता है, जो ग्लोबलाइजेशन इसका अंग्रेजी में कहते हैं, जिसमें व्यापार, सेवाओं या तकनीकों का पूरे संसार में वृद्धि होता है, विकास होता है और विस्तार होता है, ठीक है। और यह विभिन्न व्यापार या व्यवस्थाओं का पूरे संसार के इस बाजार में विस्तार करना होता है, राइट। अब देखिए क्वेश्चन नंबर आपका सेकंड है, व्यापार अवरोधक का एक उदाहरण दीजिए। तो व्यापार अवरोधक अंतर्राष्ट्रीय व्यापार पर सरकार द्वारा प्रेरित प्रतिबंध होता है, ठीक है। और व्यापार, अधिकांश व्यापार अवरोधक जो है ना एक ही सिद्धांत पर काम करती है और व्यापार पर कुछ पर कुछ प्रकार की लागत जैसे धन, समय, नौकरशाही इत्यादि का आरोपण जो कि जो कि व्यापार उत्पादन की कीमत या उपलब्धता को बढ़ावा दे बढ़ाता है, ठीक है। जैसे कि ये देखिए, एक इसका एक उदाहरण लीजिए, आईफोन अगर अमेरिका में खरीदते हैं तो कम कीमतों पर मिलेगी, जबकि भारत में खरीदेंगे तो अधिक कीमतों पर मिलेगी। तो ये व्यापार अवरोधक का एक उदाहरण जो कि बहुत ही अच्छा सा है, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर हम थर्ड देखेंगे। क्वेश्चन नंबर थर्ड है, भारत में नई आर्थिक नीति कब लागू हुई थी? तो भारत में नई आर्थिक नीति जून 1991 में लागू हुई थी, 1991 में। यह दिशा उदारीकरण, निजीकरण और वैश्वीकरण जैसे या जिसे हम एलपीजी के मॉडल के रूप में जानते हैं, इसको लेकर आई थी, ठीक है। और ये 1991 में इसको लाने मनमोहन सिंह के समय में ही आया था, राइट। आप इसे भी याद रख सकते हैं। अब देखिए क्वेश्चन नंबर फोर्थ है, बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है बच्चों। किसी भारतीय बहुराष्ट्रीय कंपनी का उदाहरण दीजिए। तो टाटा समूह एक भारतीय बहुराष्ट्रीय कंपनी है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, बहुराष्ट्रीय कंपनियाँ विदेशों में निवेश क्यों करती है? तो बहुराष्ट्रीय कंपनियाँ विदेशों में निवेश इसलिए करती है ताकि उनमें वस्तुओं, सेवाओं, तकनीकी तथा श्रमिकों का आदान प्रदान बहुत अधिक हो। बहुराष्ट्रीय कंपनियाँ विभिन्न देशों में अधिक से अधिक निवेश करेगी। विदेशी व्यापार का अधिकांश हिस्सा पर बहुराष्ट्रीय कंपनी का नियंत्रण होगा। एक देश की तकनीकी पूंजी तथा श्रम दूसरे देश के काम आने लगेंगे, जिससे विश्व अर्थव्यवस्था का विकास होगा, ठीक है। तो आई होप आपको ये आंसर समझ में आ गया होगा। चलिए अब क्वेश्चन नंबर हम सिक्स डिस्कस करेंगे। बहुत ही आसान सा है। बहुराष्ट्रीय कंपनी का मुख्य उद्देश्य क्या होता है? तो सिंपल सा है, बहुराष्ट्रीय कंपनी का मुख्य उद्देश्य अधिक लाभ कमाना होता है। क्या होता है? अधिक लाभ कमाना, अधिक लाभ कमाना। आप ये भी लिख सकते हैं वन मार्क्स में, क्योंकि लघु उत्तरीय है, ठीक है। अधिक लाभ कमाना। अब देखिए रोजगार सृजन, रोजगार सृजन बहुराष्ट्रीय कंपनी के मेजबान देशों में बड़े पैमाने पर रोजगार के अवसर पैदा करते हैं, जैसे यह देश के लिए बहुराष्ट्रीय कंपनी का एक बड़ा लाभ है। जहां बेरोजगारी ज़्यादा होता है, साथ ही साथ ज़्यादा मुनाफा कमाना भी बहुराष्ट्रीय कंपनी का उद्देश्य होता है। क्वेश्चन नंबर हम सेवन देखेंगे। निम्न में से कौन सा व्यापार अवरोधक का उदाहरण है? कह रहा है व्यापार अवरोधक का कौन सा उदाहरण है? तो विदेशी निवेश नहीं है, सामान में देरी या क्षति नहीं है, आयात पर शुल्क है, जबकि डी भी नहीं है, ठीक है। तो आपका ऑप्शन नंबर सी यानी third is correct. Question number eight हम डिस्कस करेंगे। निम्न इस स्थानों की पूर्ति कीजिए, यानी सरकार द्वारा व्यापार अवरोधों को हटाने की प्रक्रिया को उदारीकरण कहते हैं। क्या कहते हैं? उदारीकरण कहते हैं।
क्वेश्चन नंबर नाइन है, रेखांकित शब्दों को सही करके वाक्यों को लिखिए। व्यापार अवरोधक विभिन्न अर्थव्यवस्थाओं को जोड़ने का कार्य करती है। तो व्यापार अवरोधक विभिन्न अर्थव्यवस्था को जोड़ने का नहीं, तोड़ने का कार्य करती है बच्चों। तो इसका आंसर ये हो जाएगा, क्योंकि ये व्यापार अवरोधक का मतलब होता है जो अवरोध रुकावट करे, तो विभिन्न अर्थव्यवस्था को जोड़ना कभी नहीं, जोड़ते कभी नहीं, ये तोड़ने का कार्य करती है, ठीक है। तो इसका करेक्ट, इसका करेक्ट ये आया आपका, राइट। अब now question number ten discuss करेंगे, बहुत ही आसान सा है। क्वेश्चन नंबर टेन है हमारा, नीचे दिए गए प्रश्नों में दो प्राकथन दिए गए हैं, यानी दो प्राकथन संकल्पना है और कारण है। कथनों को पढ़िए और सही विकल्प का चयन कीजिए। कथनों को क्या करना है आपको, पढ़ना है, पढ़िए और सही विकल्प का चयन कीजिए। तो संकल्पना, कुछ राष्ट्र असंगत तरीकों से व्यापार अवरोधों को लागत लगाते हैं, बिल्कुल लगाते हैं। कारण का, विश्व व्यापार संगठन एक ऐसा संगठन है जिसका स्थापना अंतर्राष्ट्रीय व्यापार से व्यापार अवरोधों को दूर करना है, बिल्कुल सही। तो ये इसलिए तो अब दोनों कथन सही है, ठीक है। और पहले कथन का दूसरा कथन जो है ना व्याख्या कर रहा था। दिस इज योर आंसर, आपका आंसर हो जाएगा ए। ए संकल्पना स एवं कारण का दोनों सही है एवं कारण संकल्पना की सही व्याख्या करता है। ओके फ्रेंड्स, तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता तो इस वीडियो को आप लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए, ठीक है दोस्तों। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care, thank you for watching.